कंधार किला भारत के Maharashtra राज्य में नांदेड़ जिले के कंधार में स्थित एक पहाड़ी किला है। यह दक्कन क्षेत्र के सबसे महत्वपूर्ण किलों में से एक है और इसका समृद्ध इतिहास छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व का है। किला मूल रूप से राष्ट्रकूटों द्वारा बनाया गया था, जिन्होंने छठी से दसवीं शताब्दी ईस्वी तक दक्कन क्षेत्र पर शासन किया था। राष्ट्रकूट एक शक्तिशाली राजवंश थे और कंधार उनकी सबसे महत्वपूर्ण राजधानियों में से एक थी। किला एक रणनीतिक स्थान पर बनाया गया था जहां से मन्याद नहीं दिखाई देती है और इसने राष्ट्रकूटों के सैन्य अभियानों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। राष्ट्रकूटों के पतन के बाद कंधार किले पर कई राजवंशों का शासन रहा, जिनमें यादव, दिल्ली सल्तनत, बहमनी सल्तनत, अहमदनगर के निजाम शाही और हैदराबाद के निजाम शामिल थे। किले पर कई बार मुगलों द्वारा भी हमला किया गया, लेकिन इसे कभी जीता नहीं जा सका। कंधार किला एक बड़ी और भव्य संरचना है जो 24 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। इसकी एक विशाल बाहरी दीवार है जिनमें 18 वॉच टावर है। किले में कई आंतरिक किलेबंदी भी है, जिनमें से एक गढ़, एक अन्न भंडार और एक मस्जिद शामिल है। यह किला कई पुरातात्विक खजानों का भी घर है, जिनमें कई चट्टानों को काट कर बनाए गए मंदिर और शिलालेख शामिल है। इन शिलालेखों में सबसे महत्वपूर्ण राष्ट्रकूट राजा कृष्ण तृतीय का ताम्रपत्र शिलालेख है, जो दसवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व का है। कंधार किला एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है और यह अपने आश्चर्यजनक दृश्य और समृद्ध इतिहास के लिए जाना जाता है। यह फिल्म शूटिंग के लिए भी एक लोकप्रिय साइट है। कंधार किले से जुड़ी एक लोकप्रिय पौराणिक कथा है। पौराणिक कथा यह है कि इस किले का निर्माण महाभारत के पांच नायकों पांडवों द्वारा बनाया गया था। कहा जाता है कि पांडव अपने अज्ञातवास के दौरान इसी किले में रहे थे। पौराणिक कथा यह भी है कि कहानी है कि द्रौपदी स्वयंवर विवाह समारोह किले में आयोजित किया गया था। द्रौपदी पांडवों की पत्नी है और कहा जाता है कि उन्होंने स्वयंवर में अर्जुन को अपने पति के रूप में चुना था। कंधार किला एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्मारक है। यह दक्कन के क्षेत्र के समृद्ध इतिहास का एक प्रमाण है और भारतीय इतिहास में रुचि रखने वाले किसी भी व्यक्ति को इसे अवश्य देखना चाहिए। किले से जुड़ी और जानकारी और किले के बारे में जानने के लिए हमारे videos देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।